अब मैं आप लोगों को चैलेंज करता हूँ अगर आप अपनी हाइट इंक्रीज करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही जगा पर विजिट किया है आपकी हाइट 110% इंक्रीज करेगी नो डाउट जैसा कि आपको पता होना चाहिए अब तक मेरे से बहुश से लोगों ने अंजल नमबर लेकर अपने हाइट को इंक्रीज किया जी हाँ एंजल नमबर से अपनी हाइट को इंक्रीज किया है चाहिए वो किसी भी एज गुरूप के हो जैसा कि आपको पता होना चाहिए एक पंजाब की लड़की जिसकी एच थी 17 प्लस उसने मेरे से एंजल लंबर लेकर हाइट इंक्रीस किया एक राजिस्थान की लड़की जिसकी एच थी 26 साल उसने मेरे से एंजल लंबर लेकर अपनी हाइट को इंक्रीस किया 27 साल की उडिसा की लड़की ने उड़ी साल की उडिसा की लड़की ने एक 16 साल की ईू पी की लड़की ने ऐसे बहुत से लोगें ने मेरे से एंजल लंबन लेकर अपनी हाइट को इंक्रीजर किया मैंने इस हबते अपने चैनल पर एक वीडियो और अप्लोड किया जिसमें एक 30 सार की लड़की ने मेरे से एंजल नमबर लेकर अपनी हाइट को इंक्रीज किया यह सारी प्रूफ वीडियो इसी चैनल पर अप्लोड है आप देख सकते हैं फिर उसके बाद अगर आपको विश नमबर से ना सिर्फ लोगों की हाइट इंक्रीज किया हूँ बलके उनके सपने को भी सच किया हूँ जैसा कि किसी की शादी नहीं हो रहे थी उनकी शादी होने लगी जैसा कि किसी के जॉब में प्रॉबलम आ गई थी किसी के प्रॉबलम आ गई थी किसी के हिल्थ में पूर हो गई यह सारी बाते ट्रू है और सच है आप देख सकते हैं इसी चैनल पर मैंने बहुत सारी प्रूफ वीडियो अप्लोड किया है भारत का एक मात रहसा चैनल है जो लोगों की हाइट इंक्रीज कराता है और आज मैं एक और प्रूफ वीडियो लेकर आया हूं जिसमे में टाइम पास नहीं कर रहे हैं तो मेरी वीडियो को पूरा देखेगा मैं इसा क्यूं कह रहा हूं क्योंकि जब मैं वीडियो में जो चीज बताता हूं जैसा कि मैंने बता दिया 17 साल 18 साल 20 साल हर एज ग्रूफ के लोग अपनी हाइट को इंक्रीज कर सकते हैं फिर आप आ आज मैं आपको पूरूफ के तोर पर बहुत सारी बातें भी सिखाऊंगा आखिर आपकी हाइट क्यों नहीं इंक्रीज होती है और आपकी हाइट कैसे इंक्रीज होगी सबस्ते पहले आप इस लड़के की आवास सुनिए जिसने मेरे से एंजल नमबल लिया और अपनी हाइ मैं 의 सबस्ता है मैं जूट नहीं बोल सकता है मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हो बहुत सारे लोग मेरे से इंजल नमबल लेते हैं और मुझे बताते हैं अपनी उस आईडी से जिस आईडी से वह इंजल आणर को बाई और याइडी देग मैं उनको सिकाता हूं कम से कम एक से देल घंटा किसी का दो घंटा लग जाता है उनको A to Z सिकाता हूँ जब वो इंजल अमबर को सही जानकारी ले ले लेते हैं और वो सीख लेते हैं फिर उसके बाद वो अपनी हाइट इंक्रीज करने बाद मुझे मैं सच में करके बता आते हैं सर मेरी हाइट इंक्रीज होगी फिर उसके बाद मैं उनकी वाइज मांगता हूँ लेकिन यहाँ पर मैं देखें सच बता रहा हूँ इस लड़के ने उस आइडी से मेसेज नहीं किया मुझे पता भी नहीं है कि इसने इंजल अमबर लिया है कि नहीं लिया है मैंने आपको बता दिया चाहता मैं कहा देता कि इसने मेरे संचल नमबर लिया और अपनी हाइट इंक्रीज के हाँ लिया है पाउस सारे लोग ऐसे हैं कि उस आइडी वो आइडी बन हो जाती है फिर वो आगर दूसरी आइडी से मुझे बताते है कि सर मेरी हाइट इंक्रीस हो गई है तो यह मेरे लिए खुशी की बात है और आप लोगों के लिए भी यह खुशी की बात है कि भारत में एक मात्र ऐसा चैनल है जो दुनिया की लोगों की हाइट इंक्रीस कर रहा है जी हाँ दुनिया के लोगों की हाइट इंक्रीस कर रहा है जैसा कि आपको पता होना चाहिए एक फिल्पिन्स की लड़की ने मेरे से अंजल अंबर बाई किया कैसे बाई किया सुपर थैंक्स की जरीए उसने मेरे से अंजल अंबर बाई किया और अपनी लाइफ में खुशिया ही खुशिया लाया उसी तरह एक यूके की लड़की ने जो की रहती यूके में उसने बेरे से अंजल अमबर को बाई किया सुपर थैंक्स जरीए आप देख सकते हैं मेरी वीडियो में वो वीडियो में जाकर आप देखें जहांपर एक सरदार जी ने मेरे से अपनी प्रूफ वीडियो उनकी मैंने अप्लोड किया सरदार जी की मैंने प्रूफ वीडियो अप्लोड किया आप देख सकते हैं वहाँ पर सुपर थैंक्स है फिर आपको यकीन हो जाएगा कोई फालतु में मुझे सुपर थैंक्स नहीं करेगा दोस्ट यहाँ पर कोई एक रुपए की चाय नहीं पिलाता तो मुझे सुपर थैंक्स क्यों करेगा उनकी हाइट इंक्रीस हुई है उन्होंने एंजेन नंबर को बाय किया और अपनी हाइट को इंक्रीस किया आप भी कर सकते हैं और एक बात मैं और बता देना चाहता हूँ आखिर आपकी हाइट क्यों ने इंक्रीस करती सुनिये आपको अपने माइंड से निगेटिव चीजे निकाल देना है सिर्फ पॉजिटिव सोचना है जैसा कि एक मुर्ख वैक्ति आया मैं उसको सिकाने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ नहीं तो मैं किसी की आलोचना नहीं करता अगर आप किसी की आलोचना करेंगे तो यूनिवर्स भी आपके साथ वैसा ही करेगा तो मैं उसको सिकाने के लिए और आप लोगों को सिकाने के लिए बाते बता रहा हूँ एक Üसेशी नाम का आप यूजर अपने नाम पर इसी लिखा है और कहता है कि मुझे गौर्मिल जाब करना है पंडना लिखना आता नहिए जी हां पंडना लिखना आता नहिए तो क्या लिखता है सुने é घैता है comment में YouTube में जे וमें आइसे suggest कर रहा है YouTube केता है कि ये वैक्ती ऐसा लिख़ा है कि आप इसको approval दे सकते हैं तो क्या लिखता है सुने केता है कि अगर real में higher increase होती तो मैं इसको 1 लाग रुपै देता हूँ और ये अपनी हाइट मेरी हाइट करके दिखाए भाई मैं गौड नहीं हूँ अगर आप कहते हैं एक लाग रुपए में आपके हाइट इंक्रीज करा दूँ अगर मैं गौड होता तो एक लाग तो छोटी चीज़े भाई रिशापपंद हमारे इंडियन किरिकेटर बैठे आपके स्टेट भी कोई विकेंसी निकलती है और खांसर ये कहते हैं कि मैं सभी को जॉब दिलवा दूँगा और विकेंसी ओनी 30,000 है चाहे बिहार और यूपी जब भी कहीं किसी पोश्ट निकलती है ज्यादा तर 40,000 है अगर पुलिस की है तो 40,000 है अगर चोटी बड़ी है तो 3,000 अब 3,000 या 40,000 वे किंसी निकलती है और उसमें करोड़ो करोड़ो इस्टुetrond यानि जो जॉब पाना चाहते है वो फॉर्म को फिल करते है कोई फिजिक वाला हैं या जाता है कोई खांथ सर के जाता है दस लाक बीस लाक लोग जाते हैं और कहते हैं कि खान सर मैं आप से पढ़ना चाहता हूँ फिजिक वाला मैं आप से पढ़ना चाहता हूँ क्या आप मुझे जौब दिलवा देंगे क्या मेरा एक्जाम क्वालिफाई करवा देंगे वो क्या कहते हैं हंडेट पंडिसेंड गारंटी के साथ अब मैं आ आप लोकों से पूछना चाहता हूं कमेंट में जवाब जरूर दीजीगा क्या तीन हजार या किसी विकैंसी में चालिस हजार सीट है और दस लाग बच्चे को पढ़ा रहें क्या ये पॉसिबल है दस लाग को वो गारंटी दे रहे हैं क्या वो सभी को जवाब दिला सकते हैं नहीं न नहीं न वो नहीं दिला सकते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा आप भी आपके मन में क्या चला है लेकिन बच्चे उनका कोर्स को बाय करते हैं अगर वो डिमेटिव होके बैठ जाएंगे पता चला वो घरी पर जाएंगे फिर उनको कभी अगर वो सोचे की आपको पता होना चाहिए कि नीट का पेपर अभी क्या करते हैं लीख हुआ क्या सच है क्या जूट है मैं नु overcoming बता रो हूँ मैं अपने तरफ से कुई बाती नहीं बता रहा हूँ सच है कि मैं उधर नहीं जाना चाहता हूं लेकिन मैं आप से पूछलना चाहता हूँ आ तो पता चलेगा खान सर कहेंगा रहे मुर्ख मैं तुमको पढ़ाता हूँ अब तुम जैसी तैयारी करोगे वहीं से इसका रिजर्ड होगा मैं अपनी तरह से 100% दे रहा हूँ अब फिर जब तुम मेरी बातों को फालो करोगे तो तुम्हें जौब मिल जाएगी जैसा कि खा थे लंबालियां की हाइट इंक्रीस होई है यह 100% है मैंने हर एक हफ्ते पुरूफ वीडियो अप्लोड करता है और क्या चाहिए आप देख लिजे किसी की चैनल पर करोड़ो वीड्स हैं लेकिं क्या कोई एक भी पुरूफ वीडियो अप्लोड करता है नहीं ना आप सवाल करते हैं हाइट भी इंक्रीस करना चाहिए आप आप मेरे भाइ मेरी गारंटी नहीं है मैं आज यहां पर खड़ाओ कल मैं जीवीत ना रहा हूं जब य्युक्त आप को डे रहा है तो आप क्यों गारंटी मांग रहे हैं अप मह Pen शमय फाइब भी गारंटी नहीं मांग रहे हैं और यहां पर आपको कम पैसे में आपकी लाइफ, आपका जीवन बदल रहा है, आपकी जिन्दगी बदल रही है, फिर भी आप गारंटी मांगते हैं, अब मैं कैसी गारंटी दू बताओ, भाई देखो मेरे प्रूप इडियो, देखो, सोचो द हां से सुनो, एक नहीं बार-बार सुनो, अगर दिल की आवाज, दिल की आत्मा, अगर आपके अंदर की आत्मा ये कहती है की जिसने हरड इक्रीस किया है, उसकी आवाज ट्रू है, फिर एंजेल लबर को बाय करें उसे शक्त न करें, जितना शक्त करेंगे, आप लाइफ मे बड़े बड़े अगर वो ये सोच ले कि मैं इनको कभी हराई ने पाऊंगो तो वो तो चुनाओ ही ने लड़े हाना फिर तो वो नीवरोद जीत जाएं लेकिन वो करोड़ों रुपए खर्चा करके मोदी जी के सामने राहुल गांदी के सामने बड़े बड़े नेता के सामने चुनाओ ड़ते हैं हार जीत अपने दर पर लेकिन वो मैदान में जाते हैं कि नहीं और आप मैदान में जाने से पहले हार मान ले रहे हैं कि सर हाइड इंक्रीस नहीं तो क्या हुआ सर पैसा डूब जाएगा अरे भाई जाओ पैसा तो तुम्हारा लाइट तुम्हारे इसी बरबाद हो गई है क्योंकि साइंस बोलती है कि एक गर्स की हाइट 12 से लेकर 18 साल तक इंक्रीस करें उसके बाद नहीं करेगी आपकी लाइट तो चोपड हो चुकी इसी में उसी तरह आप गल्स के लिए बॉइस के लिए क्या है एक बॉइस की हाइट 13 से लेकर वो नई साल तक इंक्रीस करें उसके बाद नहीं करेगी आप जाएए गूगल पर देखिए डॉक्टर आपको तो डिमुटिविट करें दिए कि ये जेनेटिक प्रॉबलम आपकी हाइट इंक्री खोर सेगे जो गारंटी मांगते ना मैं उनका चैलेंज कर रहा हूँ आए वो मेरे पास मैं बुलाओंगा उनको और मुझे 10 लाग रुपए दें और मैं भी 10 लाग रुपए देता हूँ अब मैं अपना उनके सामने आडी खोलूँगा ये तो आप देखना हो सकते कौन सी आडी में उनके सामने आडी खोलूँगा और दिखाऊंगा देखो फिर उनसे मैं 20 लाग रुपए लोगा फिर बोलूँगा देखो ये है कि ने बहुत गारंटी मांगते ना आजाओ आजाओ चैलेंज करता हूँ तुमको आओ मैं चैलेंज करता हूँ जिसको आना है आपको वीडियो दिखाता हूँ और आपको ऐसे रूम में नहीं दिखाऊंगा मैं दिखाऊंगा इंडिया गेट भारत के इंडिया गेट दिली महराष्च या ओड़ुज़ा के जितनी भी राजदानी हैं हमारे स्टेड की अलग-अलग वहां पर मैं ले जाऊंगा आपको आउ मेरे साथ, फिर दिखाता हूँ ना खुरिए पानी पानी दिखाता हूँ तो मेरे भाई अपना हो मेरे समय बरबाद ना करो मैं लणने वाला नहीं हूं, युनिवर्स में माना करता है मैं यही कहता हूँ और यह सब वही छोटे किसम के लोग होते हैं कि सोर्छोटी होती है पहली बात एक बात बता दिता हूँ सौर्चोटी बे क्या होता है यह बहुत से लोग जो इस तरह के बोलते न HAR में खाने को नहीं तो फिर जब मैं उनको नमबर कहता हूँ बाई करो जब वो बाई नहीं कर पाते तो इस तरह का जाए के कमेंट में में सज़ करते हैं और आपको बता देना चाहता हूँ यूटूब में सजेस्ट कर देता है कि मैं यह मेसेज को आगे बढ़ाऊं कि ने बढ़ाऊं तो देखा जिस तरह यूटूब हेल्ब कर रहा है उसी तरह यूनिवर्स वेल्ग पर रहा है जो निगेटिव सोस्ते हैं उनकी ही लाइब बरबाद होगी जो पॉजिटिव वो एंजल नमबर लेते हैं अपनी हाइड इंकरिस करते हैं और अपनी जीवन में खुश रहते हैं तो अगर याद रहें फालो जरूर करना है अगर फालो नहीं करेंगे तो आपकी हाइड इंकरीस नहीं बढ़ेगी आप एंजल नमबर के लेकर चले जाएंगे कोई फाइदा नहीं आप जाईए मुझे फालो कीजिए मैसेच कीजिए और मैसेच को ध्यान से पढ़ए कुछ लोग अगर आपको वीडियो पसंद आई है अगर वाकई में इसमिधु लाइक करें अपने दोस्तों को शेयर करें और अगले हफते में एक और बड़ी वीडियो ला रहा हूँ जिसमें मैंने एक लड़के की पूरी लाइप बदल दिया हूँ नहीं दन्यवाद